दोस्तों, आप सभी लोग जानते होंगे योजनाओं से संबंधित या और भी कोई अपडेट आता है तो मैं वीडियो सबसे पहले लेके आता रहता हूं। तो दोस्तों, आज हम जिस विषय के बारे में बात करने वाले हैं वो विषय भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज हम बात करने वाले हैं कोरोना वैक्सीन का। बहुत से ऐसे लोग होंगे जिनका कोरोना वैक्सीन में covid-19 का जो certificate होता है उसमें नाम गलत चढ़ गया है, या आप mobile number चेंज करना चाहते हैं, बहुत सारा संशोधन करना चाहते हैं, वो भी आप घर बैठे। तो दोस्तों, वीडियो के माध्यम से आप सारी चीज़ें जानने वाले हैं या हम कैसे वैक्सीनेशन certificate में अगर हमारा नाम गलत हो गया हो, लिंग गलत हो गया हो, या mobile number हम दूसरा चढ़ाना चाहते हैं, किसी और दूसरे व्यक्ति का हमने नंबर दे दिया था, अब अपना नंबर लगाना चाहते हैं, तो ये दोस्तों आप घर बैठे ही ऑनलाइन कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, हम यहाँ पर क्या करेंगे, ब्राउजर को ओपन करेंगे और यहाँ पर हमें सभी लोगों को पता है cowin dot government dot in, इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाते हैं हम कोरोना वैक्सीन की, जो कि हम यहाँ से certificate डाउनलोड करने के लिए रजिस्टर फॉर साइन इन, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों हम इस लिंक पर क्लिक करते हैं, हम इस लिंक पर पहुंच जाएंगे। टीकाकरण के लिए रजिस्ट्रेशन करें या साइन इन करें, पुष्टि के लिए mobile number या ओटीपी भेजा जाए। पर दोस्तों mobile number होना अनिवार्य है। जिस mobile number पे आपने टीकाकरण रजिस्टर करवाया है तभी आप इन सभी सुविधाओं का लाभ ले पाएंगे, मतलब आप correction भी कर पाएंगे और mobile number भी अपडेट कर पाएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम इस mobile number, जो भी हमारा रजिस्टर्ड mobile number है, हम उसको रजिस्टर्ड कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको mobile number डालना होगा, जो भी आपका रजिस्टर्ड mobile number है या आपने जिस किसी का भी mobile number यहाँ पर डाला हुआ है। जैसे ही हम mobile number डालते हैं, इसके बाद ओटीपी पाएं, इस पर आपको क्लिक करना, आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपके पास जो भी आपने mobile number दिया होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर दर्ज करना होगा। चलिए हम ओटीपी को दर्ज कर लेते हैं, पुष्टि करें और आगे बढ़ें। इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों हम यहाँ पर पहुंच जाते हैं, जो भी हमारे वैक्सीनेशन होंगे वो सारे यहाँ पर शो हो जाएंगे। जितने भी हमारे mobile number से रजिस्टर्ड होंगे उन सभी में हम सुधार कर पाएंगे। ये जो ऑप्शन दिख रहे हैं, टीकाकरण सेवाएं, प्लेटफॉर्म, संसाधन, यहाँ हमें सहायता पर क्लिक करना होगा। आप देख सकते हैं प्रश्नोत्तरी, सवालों के जवाब और प्रमाण पत्र में सुधार। तो हम दोस्तों इसी लिंक पर क्लिक करेंगे। अगर डायरेक्ट आप लॉगिन करेंगे और इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो क्लिक नहीं होगा, इसमें आपको लॉगिन करना होगा, तभी आप आगे की प्रक्रिया कर पाएंगे। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर क्या-क्या आप चीजें प्रमाण पत्र में सुधार पाएंगे। नाम, आयु, फोटो, आईडी के बारे में प्रमाण पत्र में सुधार, या मैरिज टू डोज certificate, मेरा टीका का प्रमाण, प्रमाण पासपोर्ट से जोड़ना हो, या पंजीकृत mobile number किसी मैंने बताया किसी और का हो, आप नए mobile number के साथ भी हस्तांतरण कर सकते हैं, मतलब नया mobile number भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं जिनके जरिए, क्योंकि दोस्तों जैसे ही रिकमेंड जाती है।
यहाँ पर जो कॉल सेंटर होता है उनके पास रिकमेंड जाती हैं, कॉल जाती हैं लोगों की, वैसे ही इस पर सुधार होता चला जा रहा है। यहाँ पर पहले ये ऑप्शन नहीं दिए जाते थे, हालांकि अब यहाँ पर ये सारे ऑप्शन आ चुके हैं क्योंकि बहुत सारी शिकायतें जा रही थी कि करेक्शन का भी यहाँ पर ऑप्शन नहीं था। लेकिन अब आप यहाँ पर जैसे ही नाम और लिंक पर क्लिक करेंगे, यहाँ जितने भी आपके रजिस्टर्ड mobile number पे लिंक होंगे तो यहाँ सदस्य का नाम आ जाएगा, वो नाम आपको चूज करना होगा। तो यहाँ हमारे पास चार पांच नाम है और कोई भी हम नाम ले लेते हैं और यहाँ पर जैसे ही आप आएंगे तो यहाँ पर बदलें, देखिए यहाँ पर आप नाम भी बदल सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ भी बदल सकते हैं और लिंक भी बदल सकते हैं और ये आपका फोटो पहचान पत्र संख्या है, ये भी आप चेंज कर पाएंगे। और अगर आप कोई कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हैं तो वो डॉक्यूमेंट भी आप अपलोड करेंगे जो आप डॉक्यूमेंट यहाँ पहचान पत्र में लगाना चाहते हो। और यहाँ पर देखिए टीकाकरण प्रमाण पत्र परिवर्तन में कम से कम 24 घंटे का समय लग सकता है। आप रिक्वेस्ट डाल देंगे, आपकी रिक्वेस्ट अगर सही है तो जल्दी से आपका परिवर्तन कर दिया जाएगा। अगर आपका नाम मिसमैच है तो बड़ी आसानी से आप सुधार पाएंगे। अब दोस्तों हम ये बता देते हैं क्योंकि ये हमारे सारे सही हैं, खाली मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ कि किस तरीके से आप टीकाकरण के कार्ड में सुधार कर पाएंगे। अब दोस्तों हम बता देते हैं नया mobile number कैसे ऐड करना है। तो जैसे ही आप mobile number पर आ जाते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है जो रूरल इलाके से खासकर बिलोंग करते हैं जो लोग भी कहते हैं किसी का भी mobile number चढ़वा लेते हैं, लेकिन बाद में ये सोचते हैं कि चलिए हम अपना mobile number चढ़वा लेते हैं, क्योंकि mobile number मोस्ट मैंडेटरी कर दिया गया है इसमें अभी। हालांकि ये मैंडेटरी नहीं रहेगा क्योंकि बहुत लोगों की शिकायतें जा रही हैं। यहाँ पर हम बता दें लोगों की शिकायत जा रही है कि मैंडेटरी करने से सिम लॉस्ट हो जाती है। अगर आपकी सिम लॉस्ट हो जाती है तो यहाँ पर कोई भी ऑप्शन नहीं दिया गया है, लेकिन हालांकि आगे ऑप्शन गवर्नमेंट क्या डिसाइड लेती है उसके बारे में अभी हम नहीं कुछ कह सकते हैं। अगर कोई इन्फॉर्मेशन आती है तो हम आपको जरूर अपडेट करेंगे। अब यहाँ पर नया स्थानांतरण, यहाँ आपको नाम चुनना होगा जिसका भी आप mobile number ऐड करना चाहते हो। Mobile number जो वर्तमान में डला हुआ है वो mobile number आपको शो होगा, चार अंक पीछे के डिजिट। इसके बाद नया mobile number आपको ऐड करना होगा, जो भी आप mobile number देना चाहते हैं वो mobile number देके डिक्लेरेशन पर क्लिक करना है और जारी रखें, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो जो भी आपका रजिस्टर्ड mobile number जो आपने नया दिया हुआ है उस पर एक ओटीपी जाएगा और वो ओटीपी डाल के आपको सबमिट कर देना है। तो 24 घंटे के अंदर ये mobile number भी आपका अपडेट हो जाएगा। तो दोस्तों कैसी लगी हमारी ये जानकारी वैक्सीनेशन से संबंधित, जो कि हमने बहुत ही अच्छी तरीके से आपको बताया है। आपको जरूर समझ में आया होगा कि हम अपने जो भी वैक्सीनेशन कार्ड है उस पर सुधार कर पाएंगे, जो भी हमारी मिस्टेकें हैं। तो ये दोस्तों बहुत ही बड़ा अपडेट है गवर्नमेंट की तरफ से, क्योंकि इसमें बहुत सारी समस्याएं थी, लोगों के नाम गलत कर दिए गए थे। जो भी स्वास्थ्य विभाग के काम करते हैं वो जल्दी जल्दी जो टाइपिंग में है उनके नाम मिसमैच हो जाते हैं, उस वजह से दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन खोल दिया गया है, आप घर बैठे ही इसका संशोधन कर पाएंगे। तो दोस्तों आप वेबसाइट के थ्रू भी कर सकते हैं या उमंग एप्लीकेशन है उसको भी डाउनलोड करके आप ये सारी चीजें कर पाएंगे। तो ये थी दोस्तों हमारी certificate वैक्सीनेशन certificate से कुछ जरूरी इन्फॉर्मेशन। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। मिलते हैं नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। Thank you for watching you. नमस्कार।